जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, इस वीडियो में हम पर्यायवाची शब्द के बारे में पढ़ेंगे और साथ में इससे रिलेटेड 55 महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर हम देखने वाले हैं। एक बार मैं इसको आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार के प्रश्न इसमें हैं। दोस्तों, अब बात आती है कि ये किन परीक्षाओं के लिए लाभदायक होगा, तो जिस भी competitive exams में हिंदी पूछी जाती है उसके लिए ये लाभदायक होगा। खासतौर पर उत्तराखंड के लगभग सभी एग्जाम्स में जो आगामी हैं, पटवारी, लेखपाल, उत्तराखंड पुलिस, तो सभी के लिए ये लाभदायक होगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विप्र का समानार्थक शब्द है। तो विप्र अर्थात इसका अर्थ होता है ब्राह्मण, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, जो पर्यायवाची शब्द होते हैं वो एक दूसरे के पर्याय होते हैं, अर्थात एक दूसरे के समान होते हैं। जैसे अब देखिए, दो शब्द हैं, अगर उनके अर्थ सेम निकल रहे हो तो हम दोनों को एक दूसरे के पर्याय कह सकते हैं, तो इन्हीं को पर्यायवाची शब्द कहते हैं और इन्हीं को समानार्थक भी कहा जाता है। हालाँकि आपने जो अपने बुक्स में देखा होगा कि समानार्थी शब्द अलग से दिए होते हैं और पर्यायवाची शब्द अलग से दिए होते हैं, लेकिन ये दोनों क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। तो पहले का सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आविर्भाव का पर्यायवाची शब्द है। तो मृत्यु, वानप्रस्थ, मोक्ष या उत्पत्ति, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्पत्ति, ऑप्शन डी। दोस्तों, आविर्भाव अर्थात किसी चीज का उत्पत्ति या इसका नए सिरे से उसका निर्माण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में पर्यायवाची शब्द है अचिर, अचर, राधारमण या कंस निकंदन। तो ऑप्शन बी हो जाएगा राधारमण और कंस निकंदन, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगर बात करें दोस्तों, पर आप देख सकते हैं जो अम्बुदी होता है वो जल में रखने योग्य या सागर या जल, जो इन जलधि, इन्हीं का क्या है, ये पर्यायवाची है। ऐसे नीरद, नीरज आप यहाँ पर देख सकते हैं, जल का, बादल का, तो ये यहाँ पर क्या है, सही जो मेल कह सकते हैं, जो पर्यायवाची शब्द हैं एक दूसरे के। अगला प्रश्न है, कौन सा विकल्प वैचारिक अंतर के समानार्थी शब्दों का है? अर्थात वैचारिक अंतर के समानार्थी, तो देखना और घूरना क्या है, वैचारिक अंतर के, अ, जो है समानार्थी शब्दों का है। ऑप्शन, अ, जो है इसका ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नौका शब्द का पर्याय बताइए। नौका शब्द का पर्याय बताइए, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तरी, ऑप्शन सी तरी इसका सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। घर के लिए यह पर्यायवाची नहीं है, तो नहीं है पूछा गया है। गृह, आलय, निलय ये तीनों सही हैं, लेकिन जो ग्रह होता है वो जो प्लैनेट्स हैं उसके अर्थ में है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, पवन का पर्यायवाची शब्द है मिलना, समीर, पूजना या आदर। तो समीर क्या है? पवन का जो पर्यायवाची शब्द है समीर, हवा। तो दोस्तों जो हम एक कॉमन गलती करते हैं पर्यायवाची शब्दों में कि हम वाक्य को अच्छे से नहीं पढ़ते हैं। कई बार पूछा जाता है कि पवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है, निम्नलिखित में पवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है या है। इन दो चीज़ों को आपको ध्यान से पढ़ना है, यही चीज़ें डिसाइड करती हैं कि आप उस पोस्ट के काबिल हो कि नहीं। अगला प्रश्न, खर का पर्यायवाची शब्द है। तो खर का खरगोश, मूर्ख, ससक या गधा। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा गधा। आपने खरदूषण वाली कहानी सुनी होगी तो गधा दूषण था वो, समझ लीजिए, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न, अगर अनिल पर्यायवाची है, अनिल का पर्यायवाची पूछा गया है, पवन, पावस, चक्रवात या अनल। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, नवे का पवन। अनल जो होता है दोस्तों वो क्या होती है, आग के लिए यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, तो इसका आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न, प्रसून शब्द का पर्यायवाची है, पर्यायवाची है पूछा गया है, वृक्ष, चंद्रमा, पुष्प या अग्नि। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा पुष्प। पुष्प को क्या कहते हैं, प्रसून। अगला प्रश्न, कानन शब्द का पर्यायवाची नहीं है, नहीं है पूछा गया है क्योंकि कानन जंगल का पर्यायवाची होता है, विपिन भी जंगल का है, अरण्य भी जंगल का, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, अर्थात इनमें से कोई नहीं। नियति शब्द का समानार्थी होगा, नियति शब्द का समानार्थी क्या होगा, तो भाग्य, ऑप्शन सी हो जाएगा। जैसे हम कहते हैं कि इसका, इसकी नियति खुदा ने अच्छी नहीं लिखी है या भगवान ने अच्छी नहीं लिखी है, इसका भाग्य इस प्रकार से। अगला प्रश्न, यहाँ पर संकेत दिए गए हैं, तो हमको जो इनमें से चार विकल्पों में से उचित विकल्प का चयन करना है। स्वच्छ का निर्मल, नीरज, पंकिल या नीरज। तो निर्मल क्या होता है, स्वच्छ का पर्यायवाची या समानार्थी शब्द। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म का गर्मी, तपन, वर्षा या पावक। इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या, गर्मी, चौदहवें के ऑप्शन ए। दोस्तों यहाँ पर आपको छांटना है कि इस वाले का जो भी पर्यायवाची है या समानार्थी कौन सा शब्द है। शाश्वत का क्या होगा, तो शाश्वत का हो जाएगा चिरंतन। अगला प्रश्न, सुगंध का क्या होगा, इत्र, चंदन, सौरभ या केसर। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सौरभ, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, जंगल का यहाँ पर फिर से पूछ दिया है, बहिन, कानन, द्रुमदल या कुसुम। तो कानन इसका क्या हो जाएगा, अ, सही उत्तर ऑप्शन सी। अगला है बादल का पयोधि, अंबुज, अंबुधि या पयोद। तो पयोधि, अंबुधि या फिर अंबुज या पयोद, इसका जो सही उत्तर होगा पयोद क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, व्यवहार और मत दोनों शब्दों के लिए सही पर्याय है, इन दोनों के लिए सही पर्याय पर्याय। तो व्यवहार के लिए क्या हो जाएगा, आचार, ऐसे मत के लिए विचार, ऑप्शन ए हो जाएगा, एक को टिक कर लेंगे।
अगला प्रश्न, निम्न विकल्पों में से जो चतुर शब्द का समानार्थी नहीं है वह छांटिए। तो चतुर का समानार्थी, क्योंकि चतुर नागर मतलब चतुर या चालाकी होता है, ऐसे पटु का भी, ऐसे दक्ष का भी, तो देवप्रिय ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, पर्यायवाची शब्द का कौन सा युग्म सही नहीं है? नहीं है पूछा गया है। वसुमती धरती, वाजी सिंह, मारीची किरण, वही नाग। तो ए, सी और डी के हैं सही हैं, लेकिन जो वाजी और सिंह है ये क्या हो जाएगा? गलत। दोस्तों वाजी क्या होता है? ये होता है अश्व, तुरंग, घोड़ा, घोटक। तो घोड़े का क्या है वाजी पर्यायवाची, लेकिन सिंह यहाँ पर नहीं होगा। अगला प्रश्न, सुधाकर शब्द किसका पर्यायवाची है? ये पूछा गया है। सिंधु, जलाशय, चंद्रमा या बादल। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा चंद्रमा का क्या है ये पर्यायवाची है। अद्भुत शब्द का समानार्थी नहीं है। अद्वितीय, आश्चर्यजनक, भयानक या अपूर्व। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा भयानक। तो आप समझ सकते हैं जो पर्यायवाची होते हैं वो सिमिलर और सेम हो सकते हैं, लेकिन जो समानार्थी में ये अर्थ अंतर होता है कि उससे मिला जुला भी अगर अर्थ है तो भी क्या होगा, वो समानार्थी कहलाएगा। तो यही मेजर डिफरेंस है किसमें, पर्यायवाची और समानार्थी में। पर्यायवाची मतलब उसी का अर्थ है, ये पूरा सौ प्रतिशत उसी का अर्थ है, लेकिन समानार्थी में थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है। पापी शब्द का समानार्थी शब्द है पामर, पापाचारी, तो पापाचारी इसका क्या हो जाएगा आ, सही उत्तर। अगला प्रश्न है, फूल शब्द का समानार्थी नहीं है। फूल का समानार्थी नहीं है पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मंजरी क्या है, इसका समानार्थी नहीं है, क्योंकि सरोज, पुष्प और प्रसून ये सभी क्या हैं इसके जो है पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, मृषा किस शब्द का पर्याय है? मृषा कहते हैं दोस्तों मिथ्या को, तो इसका ध्यान रखेंगे, अर्थात जो चीज पहले से चली आ रही है, जो झूठी हो सकती है, तो उसको मिथ्या कहते हैं। अरविंद शब्द का पर्यायवाची है, तो अरविंद किसका पर्यायवाची है? कमल का। बाकी कमल का आपने सुना होगा पंकज, इस प्रकार से कई सारे, तो इसको भी आप देखते हुए चलिएगा, उसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। और आप सभी के पास भी जो भी हिंदी की बुक्स हैं उनको आप क्या करें, एक एक को एक एक पेज रोज पढ़ें या फिर एक ही बार पढ़ के उसको दो तीन दिनों में या फिर हफ्ते भर में उसका रिवाइज करें। अरण्य का पर्यायवाची है कानन, अकेला, देवदारू या हरियाली। इसका सही उत्तर हो जाएगा कानन, ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। असुर का समानार्थी है पापी, राक्षस, भूत, उद्दंड। राक्षस क्या हो जाएगा सही उत्तर। आनंद का पर्यायवाची है आनंद अर्थात प्रमोद, ऑप्शन डी।
इंद्र का पर्यायवाची है तो इंद्र का क्या हो जाएगा पर्यायवाची? पुरंदर। ऑप्शन ए को यहाँ पर आप टिक कर लेंगे। चपला का समानार्थी है, चपला बिजली का क्या होता है ये समानार्थी या पर्यायवाची, तो दामिनी क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। जीभ का पर्याय है, जीभ का पर्याय है तो रसना, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा रसना। दोस्तों आपने गर्मियों में रसना खाई होगी, उसका घोल बनाकर, तो वही रसना उसी को ध्यान में रखते हुए आप इसको याद कर लीजिएगा। तरंग किसका पर्यायवाची है? तरंग किसका पर्यायवाची है? तो उर्मी क्या है? तरंग का ही पर्याय रूप है। अगला प्रश्न, दास किन किसका पर्यायवाची है? तो सेवक को ही दास कहते हैं। दोस्तों मैं इसको थोड़ा सा जो है तेज लेकर चल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर पचपन प्रश्न है और जब आप पेपर के समय में पढ़ रहे होते हैं तो आपके पास इतना समय नहीं होता है कि उसको आप डिटेल से पढ़ें, तो इसीलिए मैं इसको जो है तेज़ी से इसको पूरा करने की सोच रहा हूँ। तो दास का सेवक, महावर मतलब महावार मतलब प्रतिमाह, माहवर, तो माहवार अर्थात प्रतिमाह इसका हो जाएगा हर महीने। शिव का पर्यायवाची है रुद्र, हरि किसका है? विष्णु का। शिवा शब्द का पर्यायवाची है शंकर, रिश्तेदार, अतिरिक्त या अलावा। अड़तीस में क्या हो जाएगा? अलावा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सूरज किसका पर्यायवाची है? सूरज किसका पर्यायवाची है? अंशुमाली, आदित्य, भास्कर, तो ये सभी ये सभी क्या हैं इसके पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न, हिरण्य पर्यायवाची है, तो हिरण्य किसका पर्यायवाची है ये यहाँ पर पूछा गया है, इसका सही उत्तर हो जाएगा कंचन। दोस्तों सारंग के बारे में आपने पढ़ा होगा कि सारंग धनुष का नाम भी है शिव के, तो सारंग इस प्रकार से। अगला प्रश्न है, सारंग का भी कई बार पूछा है तो इसको भी आप ध्यान में रख लीजिएगा। अगला है अग्नि, अनिल, पावक, कृषाणु, वैश्वानगर। अग्नि का क्या हो जाएगा यहाँ पर? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अनिल, क्योंकि जो पावक है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा ये गड़बड़ है, यहाँ पर हमने संकेत नहीं बढ़े, इसमें पूछा गया है कि इनमें से तीन पर्यायवाची हैं और एक चौथा नहीं है। तो अग्नि के क्या क्या पर्यायवाची होते हैं? पावक होता है, वैश्वानर होता है, कृषाणु होता है, लेकिन अनिल नहीं होता है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अमृत, सोम, हेम, पीयूष या अमीय, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा हेम। बाकी के हैं अमृत के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न, अहि, तो उरग, सरीसृप, सिंदूर या पवनास, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सिंदूर। बाकी सभी क्या हैं? सांप के क्या हैं ये पर्यायवाची हैं। आकाश, व्योम, शांति, श्रांति और दिव और पुष्कर, इसका सही उत्तर हो जाएगा श्रांति।
अगला प्रश्न, इंदिरा, श्री पद्मा, भारती, कमला। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारती, क्योंकि श्री का पर्याय है, श्री भी है, इंदिरा, पद्मा और कमला लक्ष्मी, और जो भारती है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अर्थात इनका क्या है, ये पर्यायवाची नहीं है। कमल तो नीरधि, पंकज, सरोज या पुंडरीक, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, छियालीसवां का ऑप्शन ए, क्योंकि कमल को पंकज भी कहते हैं, सरोज भी कहते हैं और पुंडरीक जो तालाब में खिलता है वो भी कहते हैं। कर्ण सूतपुत्र भी कहते हैं, राधे भी कहते हैं, अंगराज भी कहते हैं, लेकिन धनंजय नहीं कहते हैं। धनंजय किसका नाम है? ये अर्जुन का नाम था। विजय भी अर्जुन का नाम है। कल्पद्रुम क्या है? तो ये समुद्र मंथन से निकला हुआ एक वृक्ष था जो कि सभी की मनोकामनाएं पूरी करता था। लेकिन यहाँ पर पूछें तो पारिजात इसका पर्याय है, हरिचंदन भी है, कल्पवृक्ष भी है, लेकिन ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बोधि वृक्ष इसका पर्याय नहीं है। खामोश, शांत, मौन, नीरस या नीरव, तो नीरस ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, 49 का नीरस। अगला प्रश्न, चांदनी का पर्यायवाची नहीं पूछा गया है, जो इन तीनों में से चंद्रातप, कौमुदी, ज्योत्सना या मयंक, ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा मयंक। अगला प्रश्न, कौन सा शब्द पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? तो चट्टान ऑब्वियस यहाँ पर है, बाकी सभी को पत्थर कहते हैं। किस समूह के सभी शब्द चंद्रमा के पर्यायवाची हैं? शशि, इंदु, रजनीपति, ऑप्शन ए ही यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा अमृत का पर्याय नहीं है? नवनीत, सोम, अमी या मधु? तो नवनीत ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप यहाँ तक रुके हैं या वीडियो देख रहे हैं तो आई होप कि आपके एक से दो प्रश्न सही होंगे, क्योंकि इससे आपको एक आइडिया लग जाता है। चौवनवा है, खद्योत का पर्यायवाची है। खद्योत अर्थात जुगनू, ऑप्शन बी हो जाएगा जुगनू। अगला प्रश्न, बाण का पर्यायवाची नहीं है, तो ये हो जाएगा क्या? विसिक, सिलीमुख, सरासन या सर। तो पचपन में का ऑप्शन सी हो जाएगा, सरासन, ऑप्शन सी। तो दोस्तों ये थे हमारे पचपन महत्वपूर्ण प्रश्न पर्यायवाची शब्दों से रिलेटेड। दोस्तों इसकी मैं जो फुल pdf है, साथ में जो एक लिस्ट है, एक जो बढ़िया करके उसको टेबल वाइज जो लिखा गया है उनके पर्यायवाची शब्दों का संकलन संग्रह, उसको भी मैं Telegram चैनल पर शेयर कर दूंगा। बाकी previous year paper, GK video, job update के लिए जुड़े रहें। धन्यवाद।